गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे फोटोसिंथेसिस के अगले पार्ट के बारे में। जैसा कि हमने पिछले पार्ट में डिस्कस किया था फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स, वो कौन सी रेंज में एब्जॉर्ब करते हैं, कितने टाइप के होते हैं, इनके बारे में, फोटोसिंथेसिस की सिग्निफिकेंस क्या है, इनके बारे में हमने बातें करी थी। तो उसी चीज़ को हम आगे लेके चलते हैं। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स बेसिकली हमने तीन टाइप के कंसिडर करे थे, जिनमें प्राइमरी था क्लोरोफिल और कैरेटिनोइड्स और फाइकोबिलिन्स को हमने एक्सेसरी पिगमेंट्स का स्टेटस दिया था, क्योंकि वो लाइट की उस रेंज को एब्जॉर्ब करके क्लोरोफिल तक पहुंचाते हैं जिसको क्लोरोफिल खुद एब्जॉर्ब नहीं करता, यानी उसको असिस्ट करते हैं, इसलिए उनको हमने एक्सेसरी पिगमेंट्स का नाम दिया। अब हमें आज ये डिस्कस करना है कि जिस रेंज में उन्होंने एब्जॉर्ब किया और कौन सी रेंज में वो इफेक्टिव ज्यादा होते हैं, मतलब वो कौन सी रेंज में पौधे के, पौधे के मेटाबॉलिज्म को, पौधे के डेवलपमेंट को ज्यादा फायदा पहुंचाते हैं, यानी प्लांट रेस्पॉन्स कौन से रीजन में सबसे ज्यादा होता है, वो हम एक्शन स्पेक्ट्रा के थ्रू समझेंगे। उसके बाद में हम इसी लाइट के जो रीजंस हैं उनको एक रीजन है कि दो रीजन है कि ज्यादा रीजन है कि कौन से हद का रीजन है जो पौधे के विकास के लिए या फोटोसिंथेसिस के लिए सबके लिए जरूरी है। तो उनके लिए हम कुछ दो इफेक्ट पढ़ेंगे जो साइंटिस्ट ने कंसिडर किए थे, जिनको नाम दिया गया enhancement effect and red drop effect. और फाइनली यहां से कैसे कंक्लूजन निकल के आया कि ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म में दो फोटोसिस्टम होता है, क्योंकि एनॉक्सीजेनिक में हमने हमने पहले कंसिडर किया हुआ है कि सिर्फ एक ही फोटोसिस्टम होगा, चाहे तो फोटोसिस्टम वन चाहे तो फोटोसिस्टम सेकंड, लेकिन वो सारा का सारा केस प्रोकैरियोट्स के लिए रेस्ट्रिक्टेड है। यूकैरियोट्स में एक्सक्लूसिवली दो फोटोसिस्टम होंगे। ये प्रूव कैसे हुआ या ये ऐसी इंसाइट हमें कहां से मिली, इसके बारे में हम आज वन बाय वन बात करेंगे। So let's have a look. Firstly the action spectrum. Action spectrum बहुत ही सिंपल है। हम इसमें से ये अंदाजा लगा सकते हैं कि जो लाइट का वेवलेंथ है, visible wavelength 400 nanometre to approximately 700 nanometre, क्या ये पूरी की पूरी इस रेंज को बोलते हैं P A R, photosynthetically active region. Okay, तो हमें ये देखना है कि क्या प्लांट सिर्फ लाइट के अगेंस्ट में फोटोसिंथेसिस का ही रेस्पॉन्स देता है, इसके अलावा और कुछ नहीं करता? नहीं, ऐसा नहीं है। There are two three major things.
which are uh, very very important. Like photosynthesis, there is another term, photomorphogenesis. Morphogenesis means morphology का डेवलपमेंट होना, यानी पूरे पौधे के विकास के लिए लाइट की जरूरत पड़ेगी। वो कैसे जरूरत पड़ेगी, उसके लिए कौन से टाइप के पिगमेंट्स होंगे, वो हम एक अलग चैप्टर में कंसिडर करेंगे। आपने नाम सुना होगा फाइटोक्रोम्स, फाइटोक्रोम्स, क्रिप्टोक्रोम्स, वो वहां काम आता है। इसी तरीके से एक वर्ड आया जिसके लिए अभी रिसेंटली एक दो साल पहले नोबेल प्राइज मिला था, बायोलॉजिकल रिदम, है ना। जैसे हम लोग आज आ, दो पांच दिन लगातार दस बजे अगर हम मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करते हैं, उससे पहले भी नहीं करते और उसके बाद में भी नहीं करते, तो छठे सातवें दिन हमारी एक आदत ऐसी बन जाएगी कि बॉडी की डिमांड तकरीबन दस बजे हमें ब्रेकफास्ट की डिमांड करना शुरू हो जाएगा। सो ये जो चीज है इसको बोलते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक सेट हो गई है, यानी बायोलॉजिकल रिदम आ गया है, एक मेटाबॉलिज्म में भी रिदम आ जाता है। उसके लिए क्रिप्टोक्रोम्स की भी हमें जरूरत पड़ सकती है। तो ऐसे कई सारे पिगमेंट्स हैं। So anyway, what I just mean to say that light is not only responsible for the photosynthesis, but also it is responsible for photomorphogenesis, for the development of whole plant directly or indirectly. That means the whole plant life is dependent directly or indirectly on the light. So we need to understand that thing. So many of the actions that can be measured against the light, for example, seed germination, for example, oxygen evolution, for example, flowering, for example, phototactic movements of the plant, etc., etc. यानी अगर मूवमेंट ज्यादा हो रही है, इसका मतलब लाइट एनर्जी को हमने ज्यादा अच्छे से काम में लिया है, यानी पौधों ने ज्यादा अच्छे से काम में लिया। तो यही तरीका है। अगर ऑक्सीजन का इवोल्यूशन ज्यादा होता है तो क्या हम कह सकते हैं कि फोटो सिस्टम सेकंड ज्यादा अच्छे से काम कर रहा है? बिल्कुल कह सकते हैं। तो फिर हम ये भी देख सकते हैं कि पौधा कौन सी लाइट दी जा रही है। मोनोक्रोमेटिक लाइट अगर हम दें, यानी सिर्फ ब्लू रीजन की लाइट हमने दिया तो वो उसको बोलेंगे मोनोक्रोमेटिक, या सिर्फ रेड कलर की लाइट दिया, या येलो दिया, या ग्रीन दिया। तो हम इस तरीके से ये तय कर सकते हैं कि कौन सी लाइट पौधे के डेवलपमेंट के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, या पौधा कौन सी लाइट के अगेंस्ट में सबसे एफिशिएंटली रिस्पॉन्ड करता है। हम उसको क्या नाम देते हैं? Action spectrum. तो Action spectrum से कुल मिला के हम ये आसानी से समझ सकते हैं कि कौन सी वेवलेंथ की जो लाइट है वो रिलेटिवली इफेक्टिव है प्लांट्स की एक्शन जनरेट करने के लिए, प्लांट को रिस्पॉन्ड करने के लिए। बस इसी को हम Action spectrum कहते हैं। और आप यहां इस डायग्राम में देख पा रहे हैं अच्छे से कि ये जो रेड कलर की डॉटेड लाइन है ये एब्जॉर्प्शन spectrum है, यानी क्लोरोफिल बेसिकली इस जोन में, कौन सा जोन, तकरीबन 450 के आसपास एक पीक आ रहा है और दूसरा पीक आ रहा है तकरीबन 650 के आसपास।
इस नैनोमीटर की रेंज की लाइट को क्लोरोफिल सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब करता है और आप देखिएगा प्लांट की जो एक्शन है या रेस्पॉन्स है उनका पीक भी इसी के साथ में कॉरेस्पॉन्ड हो रहा है। इसका मतलब यह है कि ब्लू लाइट और red light are more effective for generation of the plant actions और फॉर the plant response. सो इसको हमने Action spectrum नाम दिया। Now second important thing is what is the significance of action spectrum. हम क्यों पढ़ रहे हैं इस Action spectrum को, हमें हमारी स्टडीज में इसका क्या फायदा मिला, तो जरा हम देखते हैं। हमने देखा कि अलग-अलग टाइप के एक्शंस के लिए अलग-अलग पिगमेंट्स रिस्पॉन्सिबल। अब कौन सा पिगमेंट कौन से टाइप के एक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, अगर हमें इस चीज को पता लगाना है तो हमें Action spectrum से मदद मिलती है। हम उसके एब्जॉर्प्शन, कोई भी पिगमेंट, जैसे सपोज कर लीजिए पिगमेंट एक्स ले लिया, पिगमेंट एक्स लेने के बाद में मैंने कोई भी एक एक्शन भी ले लिया और वो एक्शन ले लिया मैंने से फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस कौन सी लाइट में ज्यादा हो रहा है और किस रीजन में ज्यादा हो रहा है? फॉर एग्जाम्पल ब्लू रीजन में ज्यादा हो रहा है। अगर तो एक्स का एब्जॉर्प्शन भी ब्लू रीजन में ज्यादा है तो मैं इसको कोरिलेट कर सकता हूं। सपोज कर लीजिए पिगमेंट वाई है, पिगमेंट वाई जो होगा वो सपोज कर लीजिए एब्जॉर्ब कर रहा है ग्रीन लाइट, हाँ, और प्लांट जो होगा वो फोटोसिंथेसिस ज्यादा शो कर रहा है ब्लू और रेड रीजन में, तो ऑब्वियस सी बात है कि pigment Y can not be correlated और can not be held responsible for the photosynthesis. So इस तरीके से कोरिलेट करके हम ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा पिगमेंट किस टाइप के प्लांट एक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, whether it is responsible for photomorphogenesis और फॉर the photosynthesis और फॉर the vernalisation और for many other action, phototactic movements etcetera etcetera. Second important thing जो Action spectrum की है, Action spectrum को स्टडी करते करते हमें इस चीज को एनालाइज करने में बड़ी हेल्प मिली है, साइंटिस्ट को एनालाइज करने में बड़ी हेल्प मिली है कि प्लांट में कितने फोटोसिस्टम हैं। तो ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक क्रिएचर्स जो है, जो कि यूजुअली हायर प्लांट्स है, या यूँ कहें कि सारे के सारे यूकैरियोटिक फोटो ऑटोट्रॉफ्स और साइनोबैक्टीरिया, ये सब ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक क्रिएचर्स हैं जिनमें हम अच्छे से जानते हैं ऑक्सीजन इवॉल्व होती है और वो भी फोटोसिस्टम सेकंड की वजह से इवॉल्व होती है। हाँ, कुछ एनॉक्सीजेनिक फोटो, फोटो ऑटोट्रॉफ्स भी हैं और वो सारे के सारे प्रोकैरियोटिक किंगडम से बिलोंग करते हैं, जिनमें या तो फोटोसिस्टम वन रहेगा या तो फोटोसिस्टम सेकंड रहेगा, जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में बात भी करी थी। जैसे पर्पल, अ, बैक्टीरिया, उनमें कोई एक फोटोसिस्टम रहेगा, हेलियोबैक्टर, उनमें कोई एक फोटोसिस्टम रहेगा, दोनों फोटोसिस्टम उनमें काम नहीं करते। So only prokaryote that is having two photosystem and that is also the oxygenic photosynthetic organism belongs to cyanobacteria और the blue green alga, जैसा कि नोस्टॉक, एनाबिना, ग्लायोट्राइका, ओलोशाइरा, सॉरी, मेनी अदर थिंग्स, है ना। तो ये सारे के सारे बेसिकली साइनोबैक्टीरिया हैं। और जितने भी algae, bryophyta, pteridophyta, higher plants, angiosperm, gymnosperm जो भी हम जानते हैं, ये सब भी ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेटिक क्रिएचर्स हैं जिनमें दो फोटोसिस्टम मिलेंगे। तो इनकी डिस्कवरी के लिए जो एनालिसिस था उसमें Action spectrum के थ्रू जो स्टडी हुई उन्होंने बड़ी हमें मदद करी। ये इसकी एक सिग्निफिकेंस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Enhancement effect. जैसा कि हमने बात करी थी कि कौन सी लाइट कितनी इफेक्टिव है और किस हद तक इफेक्टिव है, और वो सिर्फ वही इफेक्टिव है या दूसरी लाइट भी इफेक्टिव है। तो साइंटिस्ट थे एक इमर्सन, उन्होंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किए। एक्चुअली दो एक्सपेरिमेंट करे थे, Enhancement effect और Red Drop इफेक्ट। तो जो Enhancement effect था उसमें उन्होंने ये अच्छे से समझाया कि अगर हम पौधे को फार रेड लाइट देते हैं या तो फिर उसको रेड लाइट देते हैं, तो उसकी जो, उसकी जो फोटोसिंथेसिस की कैपेबिलिटी है वो एक लिमिट तक ही हो पाएगी, ज्यादा नहीं हो पाएगी। लेकिन जब हम उनको दोनों लाइट देते हैं, दोनों लाइट का मतलब हमने 680 और 700 दोनों लाइट को हमने एक साथ दिया, तो पौधे की जो फोटोसिंथेसिस की कैपेसिटी है वो इंडिविजुअली अलग-अलग के डबल से भी ज्यादा हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, ये अगर मैं इसको 5 कंसीडर करूं तो ये भी 5, 5 और 5 10, तो इस हिसाब से 10 यहां कहीं आना चाहिए, लेकिन ये तकरीबन 15 के आसपास आ रहा है। So what we can analyse from here, if plants are exclusively dependent on the far red light for the photosynthesis, photosynthesis is very limited. If plants are dependent on red light for photosynthesis, again photosynthesis is limited. If their sum is say 10, and now we are considering if plants are simultaneously exposed to red light and far red light, both lights, then the photosynthesis is achieved more than the sum of these two lights. And this is called enhancement effect. That means what, what we can conclude?
अकेला ये लाइट भी कोई ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है और अकेली ये लाइट भी कोई ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। जब ये दोनों एक दूसरे के साथ होते हैं तो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे और एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो फोटोसिंथेसिस की असली रेट हमें सामने देखने को मिलेगी। सो, इसलिए यहाँ से एक आइडिया निकल के आया कि शायद फोटो सिस्टम में दो टाइप की मेजर रिएक्शंस होती हैं और वो दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, कॉम्प्लीमेंट्री है। इसलिए ये जो इन्हांस हुई हुई फोटोसिंथेसिस की रेट है इसको हमने Enhancement effect नाम दिया। इसी तरीके से उनके दूसरे जो एक्सपेरिमेंट था उसमें उन्होंने कंक्लूड किया कि उन्होंने क्वांटम यील्ड को कंसीडर किया। क्वांटम यील्ड माने कि कितने 10 फोटोन अगर पौधे पे गिरे हैं तो 10 में से कितने काम में आ गए फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट बनाने में। For example photosynthetic product means oxygen, तो ऑक्सीजन के कितने मॉलिक्यूल बनते हैं और 10 में से कितने फोटो, फोटॉन्स को काम में लिया जा रहा है। यानी we can simply consider the proportion of absorbed photons converted into photosynthetic pigments is considered quantum yield. यानी कितने क्वांटम एनर्जी का हम यील्ड ले पाते हैं फोटोसिंथेसिस में या प्लांट एक्शंस के फॉर्म में। ये बेसिकली कहानी थी। सो Red Drop इफेक्ट ये कहता है कि अगर हम सिर्फ फार रेड लाइट क्लोरोफिल को देते हैं तो अचानक फोटोसिंथेसिस में गिरावट आती है। ये देखिए आप क्वांटम यील्ड का ये जो ग्राफ है, ये जैसे ही 700 नैनोमीटर लाइट दिया, ये अचानक 700 के आसपास ये काफी कम हो जाता है। ओके, सो ये जो बेसिक, अ, कहानी है इसको क्या कहा जाता है? Red Drop इफेक्ट। इसका मतलब ये है कि क्लोरोफिल जो यहाँ पे एब्जॉर्ब करता है ये लाइट उतनी ज्यादा इफेक्टिव नहीं है। यानी डेफिनेटली एक फोटोसिस्टम ऐसा होगा जो कम काम कर रहा है और दूसरा फोटोसिस्टम होगा जो ज्यादा काम कर रहा है। ओके, सो इन सभी कंक्लूजन्स के बेसिस पे अब हम असली मुद्दे पे आते हैं कि प्लांट्स में दो फोटोसिस्टम होते हैं, खासतौर से ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेट्स में, और वो हम यहाँ पे आसानी से देख सकते हैं। और ये दोनों के दोनों वेवलेंथ डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, जैसे कि ये वाला केस हम कंसिडर करेंगे, 680 के आसपास एक फोटोसिस्टम है जो 680 नैनोमीटर की रेंज को एब्जॉर्ब करेगा और एब्जॉर्ब करने के बाद में उसके इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो रिडक्टेंट्स बनाएँगे, और ये रिडक्टेंट्स, रिडक्टेंट माने जिन्होंने इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लिया है, और वो दूसरे फोटोसिस्टम का यानी फोटोसिस्टम फर्स्ट का बेसिकली, uh, रिएक्शन सेंटर होगा पी सेवन हंड्रेड, उसको वो इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करवाएगा, और इसलिए ये जो इलेक्ट्रॉन लेने वाला है वो क्या हो गया, ऑक्सीडेंट हो गया, और वो स्ट्रॉन्ग रिडक्टेंट बनाएगा एनएडीपी।
Okay, वो जो स्ट्रॉन्ग रिडक्टेंट है यहाँ पे ये आएगा फेरेडॉक्सिन, और फेरेडॉक्सिन फाइनली क्या बना देगा, एनएडीपी बना देगा। तो ये पूरी की पूरी एक कहानी है जिसमें हमें मदद करी थी Action spectrum, Enhancement effect और Red Drop के एनालिसिस। इन तीनों के एनालिसिस से हम इस कंक्लूजन पे पहुँचे कि ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म में दो फोटोसिस्टम होंगे, photosystem one and photosystem second. अगली क्लास में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, लेकिन एक बेसिक डिफरेंस हम इन दोनों फोटोसिस्टम में कंसिडर कर लेते हैं। फोटोसिस्टम वन जो होगा वो तकरीबन 680 नैनोमीटर के आसपास या उससे ज्यादा का जो वेवलेंथ है उसको एब्जॉर्ब करेगा। Photosystem second preferably red light जो कि 680 नैनोमीटर है उसको एब्जॉर्ब करता है। फोटोसिस्टम फर्स्ट NADP plus या आप कह सकते हैं NADPH एक स्ट्रॉन्ग रिडक्टेंट बनवाएगा, और फोटोसिस्टम सेकंड जो होगा वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेंट प्रोड्यूस करेगा जो कि वो, अ, वाटर को ऑक्सीडाइज करेगा और वीक रिडक्टेंट बनाएगा जो कि फोटोसिस्टम वन के ऑक्सीडेंट को री रिड्यूस करेगा। अगर हम वापस जाके देखें तो ये कहानी है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेंट, इसने एक वीक रिडक्टेंट बनाया और ये फोटोसिस्टम वन है। इस फोटोसिस्टम वन से ऑलरेडी लाइट गिरने से इलेक्ट्रॉन यहाँ निकल गए थे, यानी इसको अब इलेक्ट्रॉन की डिमांड है और ये इलेक्ट्रॉन की डिमांड इससे सप्लाई करवाई जाती है। So that's all about the two photosystem. Thank you so much. Stay blessed, stay home.